दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिसकस करेंगे IC engine के important part crank shaft के बारे में IC engine के part को दो तरह से categorize किया जाता है stationary और structure forming component और दूसरा होता है moving और mechanism forming component जो crank shaft है यह है moving और mechanism forming component के अंतरगत आता है तो बात करते हैं कि crank shaft का इस्तेमाल IC engine में किस कारिया के लिए किया जाता है crank shaft का main कारिया होता है कि जो piston से हमें reciprocating motion मिलती है उसको rotary motion में convert करना होता है by using connecting road अगर हम देखें यहाँ पर जब piston slender में reciprocate करता है तो crank shaft और piston के बीच में जो connecting road है उसकी मदद से piston की reciprocating motion को crank shaft के दुआरा rotary motion में convert किया जाता है जो crank shaft है एक परकार सी एक crank mechanism पर कारिया करती है तो बात करते हैं कि जो crank shaft है इसे कैसे बनाया जाता है इसकी manufacturing कैसे होती है इसको हम casting और forging से इसको बना सकते हैं लेकिन forging को ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है आज की date में क्योंकि जो forging process से बनी हुई crank shaft होती है वो ज़्यादा strong होती है उसका design compact होता है light weight होती है और उसके अंदर inherent damping capacity बहुत जबरदस्त होती है अब बात करते हैं crank shaft को किस material से बनाया जा सकता है crank shaft को बनाने के लिए cast iron का इस्तेमाल किया जा सकता है forged steel का इस्तेमाल कर सकते है carbon steel का भी इस्तेमाल किया जा सकता है अगर load कम है engine पर उस case में cast iron से बनी crank shaft का इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन ज़्यादा performance के लिए हम forged steel से बनी हुई crank shaft का इस्तेमाल किया जाता है अब बात करते हैं कि जो crank shaft है उसके क्या-क्या part होते हैं और सबसे important बात कि जो crank shaft है वो strong और उसकी rigid construction होनी बहुत ही जरूरी है और crank shaft की जो shape है वो mainly depend करती है जो cylinder के number कितने है और उनकी arrangement कैसी है उस अधार पर ही crank shaft की जो shape है वो depend करती है और जो crank shaft है वो engine block में rotate करती है अगर आप इस diagram में देखते हैं तो यहाँ पर यह जो engine block में जो नीचे का portion है तो यहाँ पर crank shaft लगी हुई है crank shaft के उपर यह connecting road है और connecting road piston के साथ connected है और यह उपर यह cam shaft लगी हुई है तो बात करते हैं crank shaft के parts के बारे में सबसे पहले अगर हम देखें इसके जो parts है main bearing journal जो यहाँ पर अगर देखें बीच में लगा हुआ है यह main bearing journal है यह भी यह तो यह सबी क्या है main bearing journal उसके बाद है crank pin यह crank pin है यहाँ पर यह crank pin है यह भी crank pin है और यह देखें यह भी crank pin है अब जो crank pin का अगर हम देखें detail में तोड़ा बाद में discuss करेंगे उसके बाद ये जो portion है ये वाले जो portion है ये crank web कहलाते हैं और यहाँ पर ये देखें हम ये counter weight है उसके बाद crank pin में अगर हम देखें यहाँ पर एक hole बना हुआ है oil hole ये main bearing में भी होता है उसके बाद mount for camshaft gear crank nose और mounting flange flywheel के लिए तो सबसे पहले बात करते हैं जो crank shaft है ये इसका front end है और ये इसका rear end है main bearing journal जो main bearing journal है ये crank shaft को एक परकार से hold करने का कारिया करता है और engine block के अंदर जो rotational axis है उसको भी इसके द्वारा ही बनाया जाता है और ये engine block में attach होती है जो engine block का जो crank shaft का जो saddle है ये वाला जो portion है यहाँ पर ये लगी होती है उसके बाद जो next part अगर हम बात करें वो है crank pin ये वाला जो portion है crank pin को हम connecting road journal भी कहते है और एक परकार से ये जो crank web है इसको इसपोर्ट करने का कारिये भी करती है और जो crank pin है ये जो connecting road का जो big end होता है यहाँ पर अगर आप देखें ये जो connecting road का जो big end है ये इसके big end में ये crank pin लगी होती है उसके बाद इसका जो surface है वो cylindrical होता है ताकि जो connecting road का जो big end है उसको rotative force दिया जासके उसके बाद आता है crank web ये वाला जो portion है crank web जो है crank soft का बहुत ही essential part होता है और एक परकार से जो crank soft है और main bearing journal को ये connect करने का कारिये करता है क्योंकि crank web में देखें main bearing journal लगा हुआ है इधर ये crank pin लगी हुई है उसके बाद है counter weight counter weight की अगर हम बात करें counter weight जो crank web है उसका ही integral part होता है इस आप से देखें ये crank web के साथ ही इसके साथ ये integral है तो ये अलग से separate भी इसको attach किया जा सकता है counter weight को counter weight का main कारिया होता है कि जो crank पर जो bending load होता है उसको कम करना साथ में crank soft को balance और stability प्रवाइड करने का कारिया भी counter weight का होता है क्योंकि जब engine run करता है तो crank soft और जो connecting road का big end है इसकी rotation के कारण इन दोनों की rotation के कारण जो crank pin है उसके उपर जो centrifugal forces है वो produce होते हैं एक परकार से और उससे क्या होता है कि जो crank soft है उसके band होने के chances रहते हैं तो crank soft को band होने से बचाने के लिए या bending load को कम करने के लिए counter weight का इस्तेमाल किया जाता है उसके बाद है oil holes अब जब हमें पता है कि जब engine में बहुत सारे parts कारिय करते हैं तो उनकी proper lubrication हमें करनी होती है तो oil holes के माध्यम से जो lubrication है वो अंदर जाएगा क्योंकि जो crank shaft में जो oil holes हमने drill करके इसको बनाया जाता है इसका होता है कि जो connecting road के जो bearings होते हैं जो main bearings हैं या जो connecting road का big end में जो bearings लगे होते हैं तो वहां तक इन holes के माध्यम से lubrication oil को पहुँचाया जाता है ताकि प्रोप पर जो lubrication है वो की जाएशके उसके बाद बात करते हैं fly wheel mounting flange यह जो flange होता है यहाँ पर fly wheel को mount किया जाता है यह आप देख सकते हैं fly wheel यहाँ पर लगा हुआ है उसके बाद mount for cam shaft कि जो cam shaft है उसको drive करना है तो उसको हम drive कर सकते हैं V-belt drive के दुआरा कर सकते हैं chain sprocket के दुआरा भी drive किया जा सकता है और gears लगे हुए हैं gearing के दुआरा भी इसको drive किया जा सकता है क्योंकि अगर हम देखें जो crank shaft का front end है वहाँ पर gear लगे होते हैं यहाँ जो crank noach है यह pulley के लिए होती है क्योंकि जो gears यह sprocket हम use करते हैं basically cam shaft को drive करने के लिए या valve train को drive करने के लिए इस्तेमाल करते हैं और जो pulley है जो crank noach है इसका इस्तेमाल हम जो engine की accessory हैं उनको run करने के लिए engine की accessory में जैसे fan है alternator है distributor है oil pump है fuel pump है fan है तो यह सारी engine accessory को run करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है और जो fly wheel की हमने बात की जो crank shaft के rear end पर लगा होता है तो एक परकार से यह जो drive flange इसके साथ लगा होता है और जो fly wheel का जो इंडरसिया होता है वो basically जो crank shaft है उसको constant speed पर वो turn करता है उसके अलावा यहाँ पर यह जो pulley है यह vibration damper भी यहाँ पर लगे हो सकते हैं जिसे हम harmonic balancer कहते हैं वो basically जो torsional vibration उसको नियंतरित करते हैं twisting और untwisting जो forces उसको absorb करते हैं जो crank shaft पर exert होते हैं power stroke के दोरान उसके बाद जो हमने बात किया main bearing journal की जो main bearing journal की बात करें इसके जो number होते हैं basically कितने हम use करते हैं में लिए वो depend करते हैं engine के design पे और cylinders पे वो depend करते हैं ज्यादा main bearing journal अगर हुए तो उससे क्या होगा कि जो vibration की जो possibility है वो vibration होने की वो कम हो जाती है और crank shaft के distortions को भी कम किया जा सकता है तो दोस्तो आज हमने इस वीडियो में आपके साथ discuss किया IC engine के महत्तपून पार्ट crank shaft के बारे में इसके क्या कारिया होते हैं इसका material क्या रहता है इसके कौन-कौन से पार्ट होते हैं तो दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा कर दोस्तो आपको वीडियो अच्छा लगा